वुड़ाफोन आइडिया यूजर्स के लिए खुशकबरी आई है अब किसी भी आप नेटवर्क पर कर सेकेंगे अन्लिमिटेट फ्री कॉलिंग जी हाँ मेंगे हुए टैरिफ प्लान से परिशान यूजर्स के लिए अब अच्छी खबर आई है एटेल के बाद अब वुड़ाफोन आडिया ने भी किसी भी नेटवर्क पर फ्री अन्लिमिटेट कॉलिंग देने का फैसला लिया है इससे पहले 6 दिसमर को एटेल ने अपने प्लान से अफ़ियूपी लिमिट हटाने की घोशना की थी प्लान मांगे होने के बाद न सिर्फ डेटा को महंगा कर दिया गया था बलकि इसके साथ इन दोनों कमपणियों ने दुसरे नेटवर्क पर भी की जाने वाली कॉलिंग की भी लिमिट सेट कर दी थी यूजर्स को ये बदलाव खास पसंद नहीं आए टिहाजा इन कमपणियों को फिर से अलिमिटेट फ्री कॉलिंग देने का फैसला करना परा टारिफ मेंगे होने के बाद वर्डाफोन आइडिया यूजर्स को 28 दिन वाले प्लान्स में यूजर्स के लिए काफी महंगे होने वाले थे वर्डाफोन आइडिया ने प्लान में किये गए इस नए बदलाव की जानकारी सोशल मीडिया पर पोस्ट से दी कमपणिय ने अपने ट्वीटर हैंडल से लिखा फ्री का मतलब अभी भी फ्री होता है अब हमारे ट्रोली अनलिमिरेट फ्लान्स से किसी भी नेट्वर्क पर फ्री काल्स का लुप उठाएए आपको बताते चले कि रुलाइंस जियो इसी साल अक्टूवर में IUC को इंट्रोड्यूस किया था इसके लागू होने के बाद अब जियो यूजर्स को दूसरे नेट्वर्क पर की जाने वाली कालिंग के लिए प्रती मिनट 6 पैसे देने पर रहे हैं इसके बाद अब यूजर्स को जियो नेट्वर्क के बाहर कॉल करने के लिए अलग से IUC टॉप आप वाचर से रिचार्ज कराना होता है कंपनी अपने नेट्वर्क पर फ्री कॉलिंग आफर कर रही है इसके साथ ही आपको ये भी बताते चले कि टारिफ रिवाईज होने के बाद कंपनियों के प्रीपेट प्लान 40 प्रतीशत तक बहंगे हो गए हैं इसके साथ ही फ्री कॉलिंग का खत्म किया जाना यूजर्स के लिए दूसरा जटका था ऐसे में एटेल और वड़ाफोन आइडिया द्वारा फ्री अनलिमिटेट कॉलिंग फिर से लागू पर यूजर्स ने राहत की सांस ली है एटेल और वड़ाफोन आइडिया के नेट प्लान 3 दिसंबर को लाइव हुए थे नहीं जीयों ने अपनी रिवाइस्ट प्रीपेट प्लान्स को 6 दिसंबर से लागो किया